हाय गाइस, स्वागत है आपका Anju stitching idea channel पर। तो आज हम इस तरीके का गुदगुदा पायदान बनाने वाले हैं। मार्केट में बहुत महंगा मिलता है, लेकिन आज हम इसको घर पर बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो मैंने फ्लोर मैट बनाया है, इसको आप सब लोग बहुत ज़्यादा प्यार दे रहे हो, तो सबसे पहले आपको थैंक यू सो मच। तो इसको बनाया था तब मैंने कुछ कतरन हमारे पास बचे थे, तो मैंने कहा था नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका यूज करके आपको बताने वाली हूँ। तो देखिए ये वाले जो कतरन है इसका हम आज यूज करेंगे। ये हमारे पास कम पड़ेंगे, तो देखिए मैं कुछ इसके लिए और स्ट्रेचेबल कपड़े ले रही हूँ। ये देखिए ये टॉपर है, इस तरीके का स्ट्रेचेबल है, और ये एक प्लाजो है जो ये देखिए ये भी इस तरीके से स्ट्रेचेबल है। ये भी टॉपर है तो ये भी इस तरीके से स्ट्रेचेबल है। तो हमें इस तरीके के स्ट्रेचेबल कपड़े इसमें लेने हैं ताकि जब हम इसको कट करें तो इसमें धागे ना निकलें। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो मैं इनकी कटिंग करके आपको दिखाती हूँ कि हमें इनकी कटिंग किस तरीके से करनी है। तो सबसे पहले मैंने ये टॉपर लिया ब्लू कलर वाला, तो इसकी स्लीव्स जो है पहले कट करके मैंने साइड में निकाल दिया, ज़रूरत पड़ेगी तो बाद में इसको यूज कर लेंगे। अब नीचे थोड़ा सा चौड़ा बॉर्डर था इसमें, तो उसको कट कर लिया है। और देखिए इस तरीके से छोटे छोटे पीस हमें कट करके निकालने हैं। ये वाले जो पीस हैं आप जितने पतले इसमें कट करोगे उतना ही आपका जो डोरमेट है वो खूबसूरत बनकर आएगा। इसको बनाना बिल्कुल ही आसान है। ये देखिए अब हमें क्या करना है, ये कलर मैच ना हो जाए आपस में, इसके लिए हमें क्या करना है, अलग अलग कलर को अलग अलग ही रखना है। तो ये अब देखिए हमें इसको साइड में ऐसे कट कर लेना है। इसको कट करके जो इसका मोटा मोटा पार्ट है सिलाई में दबा हुआ है उसको हमें कट करके अलग निकालना है। अब देखिए इस तरीके से मैंने चौड़ाई इसकी लगभग तीन इंच की रख के ये पट्टियाँ कट कर ली हैं। और ये यहाँ से थोड़ी सी मोटी पतली है तो इसको मैंने कट करके अलग कर दिया है। इसमें से भी देखिए छोटे छोटे पीस हैं, इनको भी नहीं फेंकेंगे, इनको भी हम यूज करेंगे। और इसको भी हम इसी प्रकार से छोटे छोटे पीस में कट कर लेना है। सारी ये जो मैंने पट्टियाँ कट की हैं इन सारी पट्टियों को हमें ऐसे ही कट करके लेना है। अब देखिए ये पट्टियाँ सारी कट हो गई है। अब हमें इसको एक बर्तन में भर के अलग से रख देना है ताकि ये कलर आपस में मैच मिक्स नहीं होगा। अब देखिए जो कतरन जो हमारा जो बचा हुआ है उसको मैं इस तरीके से कट करके ले रही हूँ। छोटी से छोटी जो कतरन है वो भी हमारे आज काम में आने वाली है। तो इस तरीके से हमें देखिए ये पीस कट कर लेने हैं और इस पीस की लंबाई लगभग तीन इंच की है। तो इसी तरीके से हम सारी कतरन को कट करके ले लेंगे। तो देखिए मैंने एक कलर पहले कट किया है, जो कि हमने एक टी शर्ट कट की थी जब हम वो बना रहे थे फ्लोर मैट, तो उसकी टी शर्ट का ही कपड़ा है। तो ये देखिए इसको भी मैंने अलग बर्तन में भर दिया। सारे ऐसे ही अलग अलग बर्तन में भर लेंगे। अब देखिए कट्टा हमें कट करके लेना है। ये कट्टा मैं डबल फोल्ड में ही लूँगी, तो साइड में टेढ़ा मेढ़ा उसको कट करके निकाल दिया है। अब देखिए इसकी चौड़ाई हमें रखनी है अठारह इंच की, तो अठारह इंच का हमें इधर की साइड से लेना है और यहाँ से हम इसको कट कर लेंगे। और इसकी लंबाई जो है वो मैं लूँगी बाईस इंच की, तो मैं बाईस इंच के लगभग इसको कट कर दूँगी यहाँ से।
अब देखिए मैंने एक पुरानी कुर्ती ली है जो कि बिल्कुल कलर फेड हो गया है। ये जूट के कपड़े की कुर्ती है, मतलब मोटा कॉटन टाइप में ये कपड़ा है। इस तरीके से हमने फैला लिया है पीछे वाला पार्ट इसका, और साइड में से हमें लगभग डेढ़ इंच छोड़कर कपड़ा ऐसे कट कर लेना है। इसको कट्टे से बड़ा कट करना है। अब देखिए इस पट्टी को ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर हमें सिलाई लगा लेनी है। सेम तरीके से हमें दूसरी साइड भी इसके फोल्ड करते हुए इसको हमें सिलाई लगा लेनी है। यहाँ से भी ऐसे ही फोल्ड करेंगे। कपड़ा अगर ज़्यादा बड़ा है तो आप इसको कट कर लेना। तीसरी साइड से भी ऐसे फोल्ड कर लेंगे, चौथी साइड से भी ऐसे ही फोल्ड कर लेंगे। तो इधर से देखिए कपड़ा थोड़ा ज़्यादा बड़ा था तो ऐसे मैंने कट कर लिया है। इस तरीके से ये देखिए हमारे पास बेस बनकर ये तैयार हो जाता है। अब इसके बीचों बीच भी हमें खूब सारी सिलाइयाँ लगानी है, तो मैंने सिलाइयाँ लगा दी इसमें लंबी लंबी। अब देखिए हमें यहाँ पर एक इंच पे मार्किंग करनी है, ये वाली एक इंच पे ये मार्किंग हमें ऊपर वहाँ तक लेकर जानी है, दूसरे सिरे तक ये मार्किंग। और ये सारी मार्किंग हमें इसी तरीके से एक एक इंच की दूरी पर करनी है। और फिर देखिए हमें इनको आपस में मिला लेना है, इस तरीके से लंबी लाइन बना लेनी है ताकि हमें मार्किंग अच्छे से नज़र आए। जब हम इसके ऊपर कपड़ा अटैच करेंगे तो ये दिक्कत नहीं होगी। इस तरीके से मार्किंग करने के बाद सारी लाइन जो है हमारी सीधी सीधी बनकर आएंगी। तो इस तरीके से पूरे में लाइनिंग बना लेनी है। अब देखिए हमें क्या करना है, जो एक कलर उठाना है हमें, कोई भी कलर ले लेना और यहाँ पर ऐसे रखेंगे। जो ये जो सिलाई लगा रखी है ना, पहले से पट्टी लगा रखी है, सबसे पहले हमें इसके ऊपर लगानी है। तो इसके ऊपर एक ऐसे रखेंगे, ऐसे रखते जाएंगे और इसके ऊपर जो सिलाई लगा रखी है उसके ऊपर हम रखते जाएंगे और सिलते जाएंगे इस तरीके से हमें। और कलर सेम लेना है, एक ही कलर लेकर हमें पूरे में इसको अटैच कर लेना है। तो वन बाय वन देखिए एक एक पीस हमें इसके ऊपर ऐसे अटैच कर लेने हैं। तो देखिए एक लाइन पूरी हो गई है। अब हमें क्या करना है, दूसरी लाइन बनाते टाइम इसको ऐसे हटाएंगे यहाँ से, और जो हमने मार्किंग की है उसके ऊपर हमें कपड़ा रखना है। अब की बार जो छोटे छोटे पीस हमने कट किए उसको ऐसे रखेंगे और एक के बाद एक पीस ऐसे रखते जाएंगे और सिलाई के साथ में अटैच करते जाएंगे। बिल्कुल आसानी से इजीली ये काम हो जाएगा, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होने वाली है। अब देखिए तीसरी लाइन बनेगी, तो जो हमने तीसरी मार्किंग कर रखी है उसके ऊपर रखेंगे इस तरीके से। तो एक एक इंच की दूरी पर हमें ये लाइनिंग बनानी है और वन बाय वन लाइन के ऊपर हमें ये कतरन रखते जाना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगाते जाना है। अब देखिए एक कलर कंप्लीट हो गया है, तो दूसरा कलर हमें इसमें अटैच करना है। तो देखिए ऐसे यहाँ से हटा लेंगे और दूसरा कलर इसके अंदर ऐसे अटैच कर देंगे। ये देखिए जो मार्किंग कर रखी है उसके ऊपर रखेंगे इसको। बिल्कुल आसान तरीका है, झटपट से बन जाएगा ये गुदगुदा सा paydan आपका। न आपको कोई इसमें क्रोशिया की ज़रूरत है, न कोई बुनाई करनी है, न कोई चोटी बनानी है, और बहुत ही सॉफ्ट बनकर ये तैयार होगा, बहुत ही खूबसूरत बनेगा। आप देखिए तीसरा कलर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ।
बहुत ही खूबसूरत सा ये हमारा paydan बनकर तैयार होने वाला है। और इस तरीके के मार्केट में जो paydan हम खरीदते हैं तो बहुत महंगे मिलते हैं, लेकिन देखिए आज बिल्कुल वेस्ट मटेरियल जो किसी काम का नहीं है उससे आज हमने देखिए गुदगुदा सा paydan बनाकर तैयार कर लिया है। सॉफ्ट सा बना है, दिखने में भी खूबसूरत है। तो आप भी इस तरीके से अपने घर में पड़े बेकार कपड़ों से बना सकते हो इस तरीके का paydan. तो उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, बाय।